Hello and welcome to the technical Sikh. इस चैप्टर के अंदर हम white space प्रॉपर्टी कवर करेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, काफ़ी सारे इसके यूजेस हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अपना प्रोजेक्ट फोल्डर ओपन कर लेंगे, राइट क्लिक करेंगे और ओपन एस ब्रैकेट्स प्रोजेक्ट। और जैसे हमारा ब्रैकेट्स ओपन हो जाएगा हम क्विकली अपना लाइव प्रीव्यू ऑन कर लेंगे। यहाँ पे html के कोड के अंदर मैंने एक पैराग्राफ लगा रखा है और एक आर्टिकल लगा रखा है, जिनके ऊपर मैं आपको एग्जाम्पल्स शो करूंगा। यहाँ पर राइट साइड पे दो text के पैराग्राफ्स इसलिए हैं, जो ऊपर वाला है वो पैराग्राफ है और नीचे वाला आर्टिकल टैग के अंडर है। इसको भी आप पैराग्राफ की तरह लीजिए, आप, आप ब्लॉक ऑफ text समझिए इसे, एक सिर्फ एक text है। जो white space प्रॉपर्टी है, जो white space होता है उसको हैंडल करने के जो डिफरेंट तरीके हैं उनके साथ ऑपरेट करता है। तो चलिए हम आपको नीचे आर्टिकल वाला जो हमारा टैग है, आर्टिकल वाला पैराग्राफ है, उसके अंदर मैं आपको एक दो चीज़ें शो करता हूँ। जैसे कि जो हमारा पहला वर्ड है लॉरेम, उसके बाद जो ये ब्लैंक स्पेस आप देख रहे हैं ये white space होता है, और ये पहले वर्ड से पहले भी हमारे पास white space है। ये सब वाइट स्पेसेस कैसे ऑटोमेटिकली ब्राउज़र इनको शो करे, उसको चेंज करने के लिए हमारे पास white space प्रॉपर्टी होती है। यहाँ पर दो दो पैराग्राफ्स लगाने का जो मेरा मकसद है वो इसलिए है कि आप ऊपर वाला जो पैराग्राफ है, राइट साइड पे जो ऊपर वाला पैराग्राफ है, उसको देख के आप आइडिया लगा सकें कि डिफ़ॉल्ट कैसा होता है। तो चलिए मैं आपको शो करता हूँ white space property. White space लगाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वाइट, white space प्रॉपर्टी की बहुत सारी वैल्यूज़ हैं, जैसे कि normal, nowrap, pre, pre line, pre wrap. जो normal वैल्यू है वो मतलब बेसिक वैल्यू ज़ीरो। अगर हम white space प्रॉपर्टी नहीं लगाते तो उसके पहले जो प्रॉपर्टी ऑलरेडी अप्लाइड करता है ब्राउज़र वो होता है normal, white space normal. आप राइट साइड पे देख सकते हैं कि जो हमारा ये वाला जो स्पेस है, हमारे ये आर्टिकल टैग के अंदर, आर्टिकल के अंदर ये वाला जो स्पेस है दोनों वर्ड्स के बीच में, ये वाला स्पेस वहाँ पे शो नहीं हो रहा है। तो नॉर्मली जो white space आपका ब्राउज़र हैंडल करता है वो ऐसा है कि अगर आपके text के बीच में बहुत सारे स्पेसेस हैं तो वो उनको डिलीट करके सिंगल एक ही स्पेस बना देता है आपका ब्राउज़र। तो अगर मैं चाहता हूँ कि ये वाले स्पेसेस भी मेंटेन रहें और जैसे मैंने text लिखा है जहाँ जहाँ पर एंटर है वो सब मेंटेन रहे, तो उसके लिए white space की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज़ काम आती हैं। तो सबसे जो पहली वैल्यू हम लगा के देखते हैं वो है nowrap. जो nowrap वैल्यू है, आप राइट साइड पे देख सकते हैं कि जो हमारा text था, आप ऊपर वाला डिफ़ॉल्ट text को देखिए, जो हमारा जो पीछे वाला बॉर्डर है, पीछे वाला बॉक्स है, उसके अंदर कंटेन रहने के लिए अपने आप रैप होके नीचे आ रहा था। रैप का मतलब होता है, देखिए जैसे कि अब मैं text को रैप कर रहा हूँ, ये ऐसे रैप करना, इसको बोलते हैं रैप। और अगर जो text आपका बॉक्स के अंदर ही रहे और बाहर ना निकले तो text जहाँ पे ख़त्म हो रहा है, जहाँ पे बॉक्स का एंड आ रहा है, वहाँ से रैप होके नीचे आ जाए, तो इसको बोलते हैं text रैप। तो अभी जो हमारा जो text है, हमने वैल्यू लगाई है white space की nowrap. तो आप देख सकते हैं हमारा text जो है वो nowrap हो गया है, ऐसे राइट साइड पे चलता जा रहा है, कहीं पर भी ब्रेक नहीं हो रही है लाइन, और बॉक्स से हमारे बाहर निकल गया है। तो nowrap वैल्यू ये करती है, आपके text को सिंगल एक स्ट्रेट लाइन में कन्वर्ट कर देती है और रैपिंग बंद कर देती है, इसलिए nowrap वैल्यू। तो जो दूसरी वैल्यू है वो है pre वैल्यू।
प्री वैल्यू क्या करती है, एक्चुअल में ये भी nowrap है, लेकिन इसके अंदर खास बात यह है कि जितने ये white space है उसको वैसे के वैसे ही मेंटेन रखती है जैसा हमने अपने text में दिया हुआ है। तो आप देख सकते हैं जो हमारे आर्टिकल टैग के अंदर ये वाला जो हमारा white space है वो यहाँ पर भी शो हो रहा है राइट साइड में, जबकि जो nowrap वैल्यू या फिर normal वैल्यू है जो कि ऑटोमेटिक होती है उसके हिसाब से हमारा जितना भी स्पेस होगा वो सारा का सारा डिलीट होके एक स्पेस पर आ जाएगा, ऑटोमेटिकली कन्वर्ट कर देगा ब्राउज़र। तो चलिए मैं आपको अगली वैल्यू दिखाता हूँ। जो अगली वैल्यू है वो है pre wrap. Pre wrap value जो है वो बहुत ही काम की वैल्यू है, ये काफ़ी बार यूज़ करी जाती है text को लेकर। इसके अंदर क्या है कि जो आपके वाइट स्पेसेस हैं वो भी वैसे के वैसे ही मेंटेन रहते हैं जैसे आपने अपने एक्चुअल text में डाले थे, और आपकी जो लाइन है वो भी रैप हो जाती है। तो प्री और रैप दोनों को मिलाकर pre-wrap आपकी वैल्यू बन गई white space की। White space के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी एक तो ये वाली है pre-wrap और दूसरी है आपकी pre-line. आप राइट साइड पे रिजल्ट देख सकते हैं, जो ये pre-line है हमारी वैल्यू, ये ऐसा लग रहा है कि जैसे normal वैल्यू है। एक्चुअली जो pre-line है इसका ये काम है कि ये जितने भी एक्स्ट्रा वाइट स्पेसेस होंगे वो आपके इग्नोर कर देगी, लेकिन जो आपका स्ट्रक्चर होगा बाकी अपने पैराग्राफ का वो उसको मेंटेन करके रखती है। मान लीजिए अब मैं आर्टिकल टैग के अंदर text के अंदर यहाँ पे एंटर प्रेस करता हूँ तो आप देख सकते हैं राइट साइड पे हमारा जो एंटर है वहाँ पर शो हो गया है, लेकिन जो white space जनरेट हुआ मेरे एंटर से ये इतना सारा, वो इसने ऑटोमेटिकली वन पे कर दिया है, बिल्कुल सारा का सारा white space डिलीट करके एक सिंगल स्पेस में कन्वर्ट कर दिया है। है ना, ये कितनी ऑसम वैल्यू white space की। तो जो white space प्रॉपर्टी है ये बहुत जगह पर काम आती है। मान लीजिए आप कुछ ऐसे ब्लॉग पोस्ट लिख रहे हैं जिसके अंदर text जो है अलग होता है या फिर बहुत सारी text की लाइन है, आप चाहते हैं कि मेरे स्पेसेस भी मेंटेन रहें और जहां पर मैंने एंटर प्रेस करा अपने text में वो अपने आप लाइन एक दूसरे से जाके जुड़ ना जाए। जैसे कि आप राइट साइड पे ऊपर की तरफ देख सकते हैं पैराग्राफ ऑटोमेटिकली जहां जहां पर भी white space है वो सबका सब ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाता है और सिंगल white space में कन्वर्ट हो जाता है। तो डिफ़ॉल्ट के अंदर जो हमारी वैल्यू होती है हर एक पैराग्राफ की वो होती है white space की normal. अब आपको मैं एक बार लास्ट एग्जांपल दिखाता हूँ। जो हमारा पैराग्राफ है मान लीजिए अब इसके अंदर मैं यहाँ पर एंटर प्रेस करता हूँ या फिर बहुत सारे स्पेसेस दे देता हूँ, तो आप देख सकते हैं ऊपर का जो मेरा text है उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू है आप देख सकते हैं हमारे CSS के कोड के अंदर मैंने हमारा जो पैराग्राफ सिलेक्टर है पैराग्राफ के ऊपर हमने white space प्रॉपर्टी नहीं लगाई है, क्योंकि white space प्रॉपर्टी ऑटोमेटिकली लगी हुई है white space normal वैल्यू के साथ, और ये ब्राउज़र डिफ़ॉल्ट वे में लगाता है। और white space normal जो वैल्यू है वो क्या करती है, जितने भी एक्स्ट्रा स्पेसेस और एंटर्स होते हैं उनको अपने आप डिलीट कर देते हैं और सिंगल स्पेस ऑटोमेटिकली जनरेट कर देती है। तो आपको सिर्फ दो प्रॉपर्टीज सबसे ज़्यादा याद रखनी है, pre-line और pre-wrap. और एक बार मैं आपको खाली प्री प्रॉपर्टी भी दिखा देता हूँ फिर से। प्री प्रॉपर्टी क्या है, बहुत शायद कभी काम ना आए आपके या फिर बहुत कम केसेस में काम आए, क्योंकि इसके अंदर वाइट स्पेसेस तो मेंटेन रहते हैं लेकिन जो आपका text है वो अपने सेक्शन से, अपने डिव से बाहर जा सकता है। तो इसके अंदर इतनी फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, बहुत सोच समझ के यूज़ करनी पड़ती है प्रॉपर्टी। लेकिन जो बाकी दो प्रॉपर्टीज़ हैं वो हमेशा आपके यूज़ में आने वाली हैं, pre-wrap और pre-line. ये दो प्रॉपर्टीज़ आप याद रखें और प्रैक्टिस करते रहें इन प्रॉपर्टीज़ को, तभी आपकी कमांड बेटर बनेगी। आई होप आपको समझ आई होगी ये tutorial. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट दोनों केसेस में कर दें। Thank you so much for watching.